हेलो लर्नर, स्वागत है आपका eLearnam के यूट्यूब चैनल में। तो आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है trick to remember restriction site. ठीक है, ये ये Restriction Sites जो है वो सब बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वो स्टूडेंट्स के लिए जो एग्ज़ाम देने जा रहे हैं B Tech, B S C, B M S C का, ठीक है, वो सब Biotechnology के जो भी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए Restriction Sites बहुत ज़्यादा ज़रूरी है याद रखना, रिमेंबर करना। ठीक है, इसके अलावा ये नीट स्टूडेंट्स के लिए भी बेनिफिशियल है। इसके अलावा जो भी I C M R GATE GATE exam के लिए बैठ रहे हैं या जो इस भी एग्ज़ाम के लिए बैठ रहे हैं, अगर वो Biotechnology से बिलोंग करते हैं तो Restriction Sites को याद रखना उनके लिए बहुत ज़रूरी हो जाते हैं। तो ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करेंगे स्टिकी और ब्लंट एंड को कैसे रिमेंबर करना है, कैसे याद रखना है। ठीक है, कि कौन से जो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है वो स्टिकी एंड्स प्रोड्यूस करते हैं और कौन से हैं वो ब्लंट एंड प्रोड्यूस करते हैं। ठीक है, तो यहाँ बात करेंगे हम एक छोटी सी स्टोरी से। ठीक है, छोटी सी स्टोरी से हम बात शुरू करेंगे। वो स्टोरी क्या है कि ये कोई लेडी है, ठीक है, ये लेडी है, ये जो मम्मी बन चुकी है, ठीक है, मम्मी बन चुकी है और इनके पास एक छोटा बच्चा है। इनके पास एक छोटा बच्चा है जिसका नाम है इकौर। क्या नाम है? इकौर। बहुत क्यूट है इकौर जो है वो बहुत क्यूट है, ठीक है, और बहुत स्माइलिंग है। ठीक, वन ईयर का है ये बेबी, क्या है, वन ईयर का है। तो इकौर के लिए इनकी मम्मी ने डिसाइड किया कि इकौर के लिए इनकी मम्मी ने डिसाइड किया कि इकौर को टूथपेस्ट से, बोला जाता है ना कि कुछ चीज़ें जो होती हैं keep out of reach of children, ठीक है, तो चिल्ड्रन की पहुंच से दूर रखना है कुछ चीज़ों को। तो वैसे ही इनकी मम्मी ने डिसाइड किया कि बच्चे कुछ भी उठा के मुंह में डाल लेते हैं ना, तो इसीलिए इनकी मम्मी ने डिसाइड किया कि इस इकौर को दूर रखना है टूथपेस्ट से, हाइट से, क्योंकि गिर जाएंगे बच्चे, ठीक है, और बाम से, ठीक है। तो ये एक और जो है वो तीन चीज़ों से दूर रहेगा, किससे? पेस्ट से, हाइट से और बाम से, ठीक है। तो इन्होंने एक लाइन बोली कि एक और बाम हाइट पेस्ट से दूर रखना है, एक और को हाइट बाम हाइट पेस्ट से दूर रखना है। अब ये लाइन हमारे लिए कैसे यूज़फुल होगी? पहला तो अपन जानते हैं कि ये जो छोटे बच्चे होते हैं, जो छोटे एक दो साल के बच्चे होते हैं, वो सब क्या होते हैं, बार बार गोद में आना चाहते हैं, चिपकना चाहते हैं, किसी से भी बहुत ज़्यादा चिपकना चाहते हैं। तो जो चिपकता है उसके लिए क्या बोलते हैं, स्टिकी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्टिकी बोलते हैं, ठीक है। अब ये जो होगा एक और वन, वो स्टिकी है, ठीक है। एक और जो बच्चा है वो है स्टिकी है, ठीक है। अब ये बच्चा स्टिकी है।
अब यहाँ पे हम याद रख सकते हैं कि इकोर बाम हाइट पेस्ट, ठीक है, तो इकोर बाम हाइट पेस्ट, तो यहाँ से हम इकोर को याद रख सकते हैं कि इकोर वन ईयर का है तो इकोर वन, ठीक है, इको आर वन, ठीक। बाम से याद रख सकते हैं बैम एच वन, ठीक है। हाइट से याद रख सकते हैं हिंद थ्री, ठीक है, हाइट से याद रखना है हमको हिंद थ्री, ठीक। पेस्ट से याद रखना है पी एस टी वन। तो ये चार एंजाइम जो हो जाएंगे Eco R one, Bam H one, Hind three और पी एस टी वन, ये चारों इस वर्ड सेंटेंस से याद हो जाएंगे कि इकौर को बाम हाइट पेस्ट से दूर रखना है, और इकौर जो है वो छोटा बच्चा है इसलिए उसको बाम हाइट पेस्ट से दूर रखें। वो छोटे बच्चे की की एज कितनी है, वन। तो यहाँ पे हम इकौर को वन और फाइव में क्यों डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, क्योंकि इको आर वन के दो एंजाइम्स हैं, आर वन भी है और आर फाइव भी है, ठीक है। तो इसलिए हम यहाँ पे बच्चे को एक वन ईयर का बच्चा ले रहे हैं, एक पाँच ईयर का बच्चा ले रहे हैं, ठीक है। तो इको इकोर वन जो है, इकोर जो है जब वो वन ईयर का है तो वो बाम हाइट पेज से दूर रहेगा, बाम हाइट पेज से दूर रहेगा मतलब Eco R one, Bam H one, Hind three और पी एस टी वन, ये चार एंजाइम जो होंगे वो स्टिकी एंड प्रोड्यूस करेंगे, स्टिकी एंड प्रोड्यूस करेंगे। क्यों? क्योंकि एक और वन जो है वो छोटा बच्चा है, ठीक है, वो चिपकेगा सबसे, तो इसलिए स्टिकी एंड प्रोड्यूस करेंगे। तो एक और वन वाला ये फॉर्मूला याद रखना है, ठीक है। अब ये छोटा बच्चा कुछ टाइम बाद बड़ा हो गया है, ठीक है, अब ये छोटा बच्चा कुछ टाइम बाद बड़ा हो गया है और अब ये हो गया है पाँच साल का। कितने साल का हो गया है? पाँच साल का हो गया, ठीक है। उछल कूद मचा रहा है प्रॉपरली, ठीक है। तो इसकी मम्मी ने क्या कहा, अब एक और जो फाइव ईयर का हो गया तो अब वो स्टिकी नहीं रहा, क्योंकि जो छोटे बच्चे होते हैं वो तो स्टिकी होते हैं, वो किसी की गोद में जाके चिपक जाते हैं, लेकिन जो पाँच साल वाले होते हैं वो घूमने भग जाते हैं, ठीक है, खेलने भग जाते हैं दोस्तों के साथ। तो ये जो एक और फाइव है वो एक और जो है वो फाइव ईयर का हो गया, वो फाइव ईयर का है तो वो स्टिकी नहीं रहा, वो क्या हो गया है, वो ब्लंट हो गया है। क्या हो गया है? ब्लंट हो गया है। एक और जो है वो ब्लंट हो गया है। अब ब्लंट हो गया है तो अभी इसकी मम्मी ने क्या बोला, अब इसकी मम्मी ने वो स्लोगन बदल दिया, कौन सा, एक और बाम हाइट पेज से दूर रखना है, ये ये वाला बदल गया। अब उसकी मम्मी ने उसको बोला कि एक और अब तुम बड़े हो गए हो, ठीक है, एक और आलू है स्मैश कर दो। क्या बोला, एक और आलू है स्मैश कर दो। अब उसकी मम्मी उससे घर के छोटे मोटे काम लेने लग गई है और इसलिए उसने बोला एक और आलू है स्मैश कर दो। तो अब क्योंकि एक और पाँच साल का हो गया तो एक और फाइव याद रखेंगे, ठीक है। आलू से ए एल यू याद रख सकते हैं, है से क्या है ही, थ्री याद रख सकते हैं। और स्मैश से क्या याद रख सकते हैं, स्मै वन, ठीक है। तो इस तरह से हम याद कर सकते हैं कि एक और वन के साइड जो होंगे वो स्टिकी एंड होंगे और एक और फाइव के साइड जो होंगे वो ब्लंट एंड के होंगे, ठीक है, ब्लंट एंड के होंगे। वन के लिए क्या याद रखना है, एक और को बाम हाइट पेस्ट से दूर रखना है। और जो ब्लंट एंड के लिए क्या याद रखना है, एक और आलू है स्मैश कर दो, ठीक है। तो ये हो गया तरीका स्टिकी और ब्लंट एंड Restriction Enzymes को याद रखने का, ठीक। अब बात कर लेते हैं Restriction Sites को कैसे याद रखना है, ठीक। अब ये बैम एच वन, बैम एच वन में हम देख सकते हैं कि पहला तो ये जो होते हैं पैलिंड्रोमिक्स होते हैं, है ना, जो भी Restriction Sites होते हैं वो पैलिंड्रोमिक होते हैं। अगर आप इधर से रीड करो, इधर से रीड करो और इधर से रीड करो तो दोनों में ही सेम आएंगे, जैसे जी जी ए और जी जी ए, ठीक है। तो आपको कोई एक सेगमेंट याद रखना है, कोई एक सेगमेंट याद करना है, ठीक है। उसका रिवर्ट कर दोगे तो ये फाइव डैश से ये वाला सेगमेंट अपने आप बन जाएगा, ठीक है। अब उसके ऑपोजिट के सेगमेंट्स बनाने हैं तो आप जी जी ए के जी के कॉम्प्लीमेंट्री क्या होता है, सी होता है, जी के कॉम्प्लीमेंट्री क्या है, सी होगा, ए के कॉम्प्लीमेंट्री क्या होगा, टी होगा, ठीक है। ऐसे ही इसके वहाँ भी सी, जी से सी और जी से सी और ए से टी बना देंगे, ठीक है। तो इस तरह से एक कंप्लीट सीक्वेंस बन जाएगी। आपको सिर्फ आग, आगे का कोई भी फाइव डैश से ये पोजीशन याद रखना है, ठीक है। तो अब बात करते हैं बैम एच वन में जो रेस्ट्रिक्शन साइट है वो क्या है। बैम एच वन में जो रेस्ट्रिक्शन साइट है वो है जी जी ए। क्या है, जी जी ए, ठीक है। अब इसको हम कैसे याद करेंगे, लेडी गा गा इन बॉम्बे, क्या, लेडी गागा इन बॉम्बे, ठीक है। बॉम्बे से क्या हो जाएगा, बैम याद हो जाएगा आपको, और लेडी गा गागा, गागा याद रखना आपको, लेडी गागा, ठीक है, जी जी ए, ठीक है, जी जी ए। ये यहाँ पे याद रखते वक्त दिमाग लगा लेना थोड़ा सा, ठीक है, तो आपको याद हो जाएगा। फिर इसके बाद Eco R one, Eco R one में जो रिस्ट्रिक्शन साइट है वो क्या है, जी ए ए है। क्या है, जी ए ए। तो हमने क्या बोल दिया, इको आर वन है तो हमने बोल दिया इसको एक इको फ्रेंडली गाना। क्या है, इको फ्रेंडली गाना, इको फ्रेंडली गाना। तो यहाँ पे गा में जी ए ए आ रहा है, ठीक है। ऐसे ही हिंद थ्री के लिए अगर हम बात करें, हिंद थ्री के लिए बात करेंगे तो यहाँ पे रेस्ट्रिक्शन साइट जो है वो है ए ए जी, ठीक है। क्या है, ए ए जी, इसको हम आग भी बोल सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ हम यहाँ पे क्या यूज़ कर रहे हैं, हिंद के लिए यूज़ कर रहे हैं हिंदी, क्या यूज़ कर रहे हैं? हिंदी, ठीक है। और ए ए जी की साइट के लिए हम यूज़ कर रहे हैं वर्ड आ गई, क्या यूज़ कर रहे हैं? आ गई। तो हिंद थ्री को क्या है? हिंदी आ गई। हिंद थ्री को क्या है? हिंदी आ गई, ये याद रखना है, ठीक। तो अब अगर हम इको आर फाइव की बात करेंगे, इको आर फाइव, तो यहाँ पे रेस्ट्रिक्शन साइट जो है ये हमने पहले ही पढ़ा है, ये ब्लंट एंड प्रोड्यूस करती है, ठीक है, ब्लंट एंड प्रोड्यूस करती है, ठीक। तो यहाँ पे जो रेस्ट्रिक्शन साइट है वो जी ए टी है, क्या है? जी ए टी, ठीक, गेट है। तो हमने इसको क्या बना दिया? Eco friendly gate five, eco friendly gate five. कैसे? अब यहाँ पे कंफ्यूजन हो सकता है ना, इको फ्रेंडली ऊपर भी है, इको फ्रेंडली गाना, इको फ्रेंडली गेट, ठीक। तो या इको आर वन के केस में गाना गा रहे हैं, इको फ्रेंडली गाना गा रहे हैं। इको आर फाइव के केस में हम गेट नंबर पाँच लगा रहे हैं, क्या लगा रहे हैं? इको फ्रेंडली गेट नंबर फाइव, ठीक। तो जी ए टी यहाँ पे गेट में क्या याद रखना है आपको? गेट जी ए टी, ठीक। ऐसे ही H A three, H A three में क्या है, ये भी blunt end blunt end generate कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे क्या याद रखना है, ये जी जी है और सी सी है, जी जी सी सी है, जी जी है, ठीक है। तो यहाँ पे जी जी जो है ये है इसका रेस्ट्रिक्शन साइट, ठीक है। जी जी जो है वो है इसका रेस्ट्रिक्शन साइट। तो जी जी के लिए हम क्या याद कर लेंगे, हे गी गी, क्या? हे गी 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 गी, ठीक है। हे से हमको H A three enzyme याद आ जाएगा और गीगी से क्या याद आ जाएगा, आई तो हमारे लिए यूजलेस है क्योंकि आई जैसा कोई साइट नहीं होता है, गी गी जी जी, ठीक है, ये याद हो जाएगा। तो हम बैम एच वन के लिए क्या याद करेंगे, लेडी गागा इन बॉम्बे, ठीक। इको आर वन के लिए इको फ्रेंडली गाना, ठीक। हिंद थ्री के लिए हिंदी आ गई, ठीक, हिंदी आ गई। इको आर फाइव के लिए क्या होगा, इको फ्रेंडली गेट फाइव, क्या होगा, इको फ्रेंडली गेट फाइव। और एच ए ई थ्री के लिए क्या हो जाएगा, हे गी गी, हे गी गी, ठीक। तो इस तरह से हम इसको Restriction Sites को याद रख सकते हैं, ठीक है। और थैंक यू फॉर वॉचिंग।